तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं .NET technologies के 5 मोस्ट पॉपुलर मिथ्स के बारे में। मिथ्स यानी कि जो बातें कपोल कल्पना है, झूठी हैं, बिल्कुल सच नहीं है। तो जानना चाहते हैं .NET technologies के 5 मिथ्स, तो देखते रहिए ये वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एस रवि कुमार और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं .NET technology के 5 प्रसिद्ध मिथ्स के बारे में, यानी कपोल कल्पना झूठी बातों के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जा कर के सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं .NET technology से रिलेटेड इसी तरह के रोचक और मनोरंजक और ज्ञानवर्धक वीडियोस बनाता रहता हूं और लेकर के आता रहूँगा ऑफ कोर्स। हाँ भैया, तो मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहला मिथ जो है .NET technologies के बारे में है वो है कि they are paid. जी हाँ, कि .NET technologies में काम करने के लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं, या सीखने के लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं, लाइसेंस के लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं। सो .NET technologies का मतलब ही है पैसा, पैसा फेंको, पैसा फेंको, पैसा फेंको। सो लोगों को लगता है कि .NET technology महंगी है क्योंकि .NET technologies में आपको लाइसेंस फ़ी देना पड़ता है या सीखने के लिए या किसी भी चीज़ के लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, which is a myth. .NET technology जो है वो फ्री टेक्नोलॉजी है। .NET technology को यूज़ करने के लिए आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ते हैं। .NET core और .NET 5 जो है वो कम्प्लीटली ओपन सोर्स है। तो .NET core और .NET 5 अगर आप यूज़ करते हैं एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए, तो उसको यूज़ करने के लिए या डेवलप करने के लिए या सीखने के लिए ऑफ कोर्स उतने ही पैसे देने पड़ेंगे जितने कि सीखने के लिए किसी और लैंग्वेज को सीखने के लिए देने पड़ते हैं, जो कोर्सेज के आप पैसे देते हैं। यदि आप जावा या जावास्क्रिप्ट सीखते हैं या कोई और फ्रेमवर्क पाइथन वगैरह सीखते हैं तो उसके लिए जो कोर्सेज जैसे बने हुए हैं वैसे कोर्सेज के लिए जो आप पैसे देते हैं वही पैसे देने होते हैं। लेकिन उसके अलावा .NET use करने के लिए आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ते हैं। .NET जो है वो लाइसेंस्ड नहीं है। .NET जो है कम्प्लीटली फ्री है। .NET core framework, .NET 5 framework दोनों और .NET 6 framework, ये तीनों जो हैं ये सब जो है कम्प्लीटली फ्री हैं। C# जो है वो कम्प्लीटली फ्री है और आपको इसके फ्री टूल्स अवेलेबल हैं जिनको यूज़ करके आप आराम से .NET में एप्लीकेशंस वगैरह बना सकते हैं।
.NET के बारे में दूसरा सबसे पॉपुलर मिथ है कि .NET के एप्लीकेशन सिर्फ विंडोज़ पर चलते हैं या विंडोज़ सर्वर पर चलते हैं। जी, ये मिथ नहीं था, ये 2016 तक ये बात बिल्कुल सही थी कि .NET applications जो हैं मोस्टली विंडोज़ पर चलते थे। उस टाइम 2016 से पहले ज़्यादातर जो .NET applications थे वो you can say, आप ये कह सकते हैं कि 60% या 60% जो .NET applications थे, वेब एप्लीकेशंस की अगर हम बात करें तो वो सिर्फ विंडोज़ पर चलते थे। मोबाइल एप्लीकेशंस वगैरह तो हर एक पे चलते हैं, क्रॉस प्लेटफॉर्म होते हैं। xamarin आपका फ्रेमवर्क जो है वो क्रॉस प्लेटफॉर्म है, मोबाइल गेम्स बनाने के लिए यूनिटी जो है वो भी क्रॉस प्लेटफॉर्म है क्योंकि वो मोनो बेस्ड था। तो लेकिन अगर आप वेब एप्लीकेशंस की बात करें, ज़्यादातर लोग जो वेब एप्लीकेशंस में .NET use करते हैं तो उनको ये लगता है कि .NET जो है वो आपका सिर्फ विंडोज़ पर चलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। .NET आपका क्रॉस प्लेटफॉर्म है। इनफैक्ट 20 साल पहले से .NET cross platform था। जब .NET आया था उसी टाइम .NET का, उसके 4-5 साल बाद, 20 तो नहीं कहूँगा, 15-16 साल पहले से ही .NET का क्रॉस प्लेटफॉर्म वर्जन या जो आपका दूसरे लिनक्स और मैक पर चलने वाला जो वर्जन था वो बना हुआ था, हालांकि उतना पॉपुलर नहीं था। तो ये कंप्लीटली मिथ है कि .NET सिर्फ विंडोज़ पर चलता है। .NET core जो है वो .NET का सिर्फ एक version, that is .NET framework जो है वो विंडोज़ पर चलता है, लेकिन .NET core, mono और आपका .NET 5, .NET 6 ये सारे के सारे जो हैं वो क्रॉस प्लेटफॉर्म है, कंप्लीटली क्रॉस प्लेटफॉर्म है। ये आपके लिनक्स पर भी चलते हैं, ये आपके विंडोज़ पर भी चलते हैं, ये आपके मैक पर भी चलते हैं और यहाँ तक कि ये आपके डॉकर में भी चलते हैं। तो आप अगर कंटेनराइज्ड वेब एप्लीकेशन डिप्लॉय करना चाहते हैं या कंटेनराइज्ड एप्लीकेशन डिप्लॉय करना चाहते हैं तो वो आप डॉकर पे भी डिप्लॉय कर सकते हैं, चाहे वो लिनक्स का डॉकर हो चाहे वो विंडोज़ का डॉकर है। It's not like कि आप सिर्फ विंडोज़ के ही डॉकर कंटेनर पर डिप्लॉय कर सकते हैं, आप लिनक्स के डॉकर कंटेनर पर भी डिप्लॉय कर सकते हैं, which means कि आपका जो .NET framework है वो कंप्लीटली क्रॉस प्लेटफॉर्म है। तीसरा जो बहुत ही पॉपुलर मिथ है या तीसरी कपोल कल्पना है .NET technologies के बारे में, वो ये है कि आप .NET technologies use करके सिर्फ वेब या डेस्कटॉप एप्लीकेशंस ही बना सकते हैं। लोगों को लगता है कि .NET technologies का मतलब है बस ASP.NET या WinForms या विंडोज़ एप्लीकेशन या WinForms application या WPF या UWP। हालांकि ऐसा नहीं है। विंडोज़ और वेब एप्लीकेशंस के अलावा आप .NET use करके हर तरह का एप्लीकेशन बना सकते हैं। आप मोबाइल एप्लीकेशन बना सकते हैं, आप गेम्स बना सकते हैं, आप AR VR applications बना सकते हैं, आप मशीन लर्निंग के एप्लीकेशंस बना सकते हैं। सो .NET framework को यूज़ करके आप किसी भी तरह का एप्लीकेशन बना सकते हैं। और .NET ना सिर्फ C# language को सपोर्ट करता है, वो F# को भी सपोर्ट करता है, VB.NET को भी सपोर्ट करता है। हालांकि माइक्रोसॉफ्ट से उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं रहा अब, लेकिन VB.NET को भी सपोर्ट करता है, F# को भी सपोर्ट करता है, और I think 2-4 और लैंग्वेजेस है जिनके नाम मुझे याद नहीं है, उनको भी सपोर्ट करता है। वो उनके आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में मिल जाएंगे। सो सबसे जो अच्छा कॉम्बिनेशन जिसमें कि आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट और बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स और इन्फॉर्मेशन मिलेगा वो ऑफकोर्स C# है। तो C# और .NET use करके आप हर तरह का एप्लीकेशन बना सकते हैं, ना कि only web and Windows application. ऐसा नहीं है सिर्फ आप वेब और डेस्कटॉप एप्लीकेशन नहीं बना सकते हैं, आप web cross platform desktop application यानी कि जो कि मैक, लिनक्स और विंडोज़ तीनों पर चलता हो, वेब के अलावा आप क्रॉस प्लेटफॉर्म डेस्कटॉप एप्लीकेशन और मोबाइल एप्लीकेशन और सब कुछ बना सकते हैं, हर तरह के एप्लीकेशन बना सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया। और आप अगर इस पे विश्वास नहीं करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट का कोई भी प्रेजेंटेशन उठा करके देख लीजिए। मेरे माइक्रोसॉफ्ट के बहुत सारे प्रेजेंटेशन में मैंने एक एनिमेटेड PPT दिखाया है जो कि माइक्रोसॉफ्ट का ही PPT है, उसमें उन्होंने दिखाया भी है कि आप एक .NET framework use करके कितने तरह के एप्लीकेशन बना सकते हैं। चौथा मिथ जो है .NET applications के बारे में है कि .NET applications जो हैं ज़्यादातर, या .NET framework जो है लोग ज़्यादातर बिजनेस एप्लीकेशंस के लिए ही यूज़ करते हैं क्योंकि वो स्टेबल हैं और बड़े बिजनेसेस में हैं। और ऑब्वियसली पिछला जो सबसे पहला रीज़न मैंने बताया कि उसमें पैसे लगते हैं, तो बड़े बिजनेस या बड़ी कंपनीज़ ही जो हैं वो .NET, उन्हीं को .NET use करना चाहिए, ना कि छोटी मोटी कंपनी को या किसी स्टार्टअप को .NET नहीं यूज़ करना चाहिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। .NET use करके जैसा मैंने कहा कि आप किसी भी तरह का एप्लीकेशन बना सकते हैं, आप छोटे एप्लीकेशंस भी बना सकते हैं, छोटे छोटे टूल्स भी बना सकते हैं और बहुत सारे टूल्स बने बनाए .NET में अवेलेबल हैं। आप अगर जानना चाहते हैं कि कौन कौन से एप्लीकेशन .NET में बने हुए हैं, उसका एक बहुत ही अच्छा कलेक्शन जो है वो है बिल्ड विथ .net है शायद, या बिल्ड विद, आप सिर्फ गूगल सर्च कीजिएगा बिल्ड विद .NET, इतना सर्च कीजिएगा आपको पूरे लिस्ट ऑफ एप्लीकेशंस मिल जाएंगे। आप हर तरह के एप्लीकेशन जो है वो बना सकते हैं .NET को यूज़ करके। तो अगर आप एक स्टार्टअप स्टार्ट करने का सोच रहे हैं या स्टार्टअप एप्लीकेशन, आप एक स्टार्टअप हैं जो कि अपना एक वेब एप्लीकेशन या मोबाइल एप्लीकेशन या कोई छोटा मोटा टूल बनाना चाहते हैं, तो best option would be to use .NET, क्योंकि .NET use करके आप अपने उस एप्लीकेशन को फ्यूचर रेडी बना रहे हैं, because .NET एक स्टेबल प्लेटफॉर्म है। तो आप ना सिर्फ बिजनेस एप्लीकेशंस, आप छोटे मोटे टूल्स भी बना सकते हैं .NET use करके।
पांचवा Myth जो कि .NET के बारे में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, चाहे वो स्टूडेंट्स हों चाहे वो प्रोफेशनल्स हो, सब में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है कि .NET में डेवलपमेंट करने के लिए आपके पास visual studio इंस्टॉल होना चाहिए। बहुत लोगों को ये लगता है कि visual studio जो है वो एक बहुत ही हैवी IDE है। IDE का मतलब इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो बहुत लोगों को लगता है कि visual studio जो है वो एक बहुत ही हैवी IDE है, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज लेता है, बहुत ज़्यादा डिस्क स्पेस लेता है। पहली बात तो ये चीज़ ऐसा नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप visual studio की कौन कौन से फीचर्स यूज़ करना चाहते हैं। मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना चुका हूं, but that's a different topic. लेकिन अगर आप .NET development करना चाहते हैं तो visual studio एक इकलौता IDE नहीं है, उसके अलावा और भी पेड और फ्री IDE available हैं मार्केट में। अगर आप फ्री IDE की बात करें तो मोनो डेवलप, शार्प डेवलप, ये दोनों के दोनों जो हैं वो फ्री IDE हैं .NET applications develop करने के लिए। और I think sharp develop और मोनो डेवलप दोनों के दोनों क्रॉस प्लेटफॉर्म भी हैं, तो आप इन दोनों को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा यदि आप लाइसेंस्ड प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं तो JetBrains वालों का राइडर एक बहुत ही पॉपुलर IDE है जो कि आपका मैक और विंडोज़ दोनों पर चलता है और उसमें बहुत ही अच्छे कोड ऑप्टिमाइजेशन फीचर्स हैं C# को लेकर के, तो आप राइडर IDE भी यूज़ कर सकते हैं। और फ्री में जो माइक्रोसॉफ्ट सपोर्ट करता है visual studio कम्युनिटी एडिशन भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि फ्री है स्टार्टअप्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए और फ्रीलांसर्स के लिए। अब स्टार्टअप्स की क्या डेफिनेशन है माइक्रोसॉफ्ट के टर्म में, लास्ट जो मुझे पता था कि आपकी जो एनुअल इनकम है वो 1 मिलियन से कम होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल डिटेल के लिए आप टर्म्स एंड कंडीशंस का पेज देख सकते हैं। लेकिन अगर आप एक माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ही अगर आप एक कंप्लीटली फ्री IDE चाहते हैं तो वो है visual studio code. In fact आज की डेट में वर्ल्ड नंबर 1 IDE है visual studio code, because visual studio code को यूज़ करके आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में भी एप्लीकेशन बना सकते हैं। तो बहुत सारे लोग visual studio कोड को यूज़ कर रहे हैं और आप visual studio कोड यूज़ करके .NET applications भी बना सकते हैं। ऑफ कोर्स visual studio वाले फीचर्स नहीं मिलेंगे, वो बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, लेकिन आप visual studio code use करके भी .NET applications बना सकते हैं। और इनफैक्ट यही नहीं, माइक्रोसॉफ्ट के जो एक एम्प्लॉय हैं, शीशार फ्रिज उनका नाम है, वो रेगुलर लाइव स्ट्रीम करते हैं और उन्होंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं जिनमें कि उन्होंने कमांड लाइन और visual studio यूज़ करके माइक्रो एप्लीकेशंस डेवलप किए हुए हैं। तो आप इनफैक्ट कमांड लाइन और नोटपैड या कोई भी IDE use करके .NET का एप्लीकेशन लिख सकते हैं और उसको कमांड लाइन से चला सकते हैं। आपके .NET core के कमांड लाइन से आप चला सकते हैं, कंप्लीटली क्रॉस प्लेटफॉर्म। आपको visual studio की ज़रूरत नहीं है। visual studio आपके लिए एक एडेड फीचर है, वो आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है .NET application develop करने के लिए।
तो इस वीडियो में आपने जाना .NET framework के 5 मिथ्स या 5 बातें, ऐसी बातें जो कि कपोल कल्पना है, और उम्मीद है कि आपको ये बातें क्लियर हो गई होंगी और आप अपने अगले एप्लीकेशन के लिए .NET framework use करेंगे या .NET framework को ट्राई करेंगे C# के साथ। साथ ही मुझे ये भी उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इसी तरह से नए वीडियोज़ आपके लिए लेकर के आता रहूँ। तो जल्द ही मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।